नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। मैं आपका स्वागत करता हूं hindidevtuts पर। और दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं HTML, वो भी बिल्कुल अपनी लैंग्वेज हिंदी में। और आप देख रहे हैं HTML in Hindi tutorial series का दूसरा भाग। और इस भाग में हम आज जानेंगे HTML ग्लोबल स्ट्रक्चर के बारे में और कुछ बेसिक टेक्स्ट के बारे में। तो चलिए दोस्तों, आज से हम प्रैक्टिकली HTML का जो पढ़ाई है उसे स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों, हमें अगर HTML कोड लिखना है तो उसके लिए मिनिमम रिक्वायरमेंट होता है कि हमारे पास एक कोड एडिटर होना बहुत जरूरी है। प्रीवियस जो ट्यूटोरियल्स था इसका जो पार्ट वन, जिसमें हमने नोटपैड का इस्तेमाल करके एक बहुत ही फालतू वेबसाइट बनाया था। तो दोस्तों, इस बार हम अच्छे से पढ़ेंगे, कुछ नया चीज सीखेंगे। उसके लिए हमें कुछ अच्छे टूल्स भी चाहिए, जैसे कि यहाँ पे एक रिक्वायरमेंट आ रहा है कोड एडिटर का। बहुत सारे कोड एडिटर आपको ऑनलाइन में मिल जाएंगे, ओपन सोर्स, या आप परचेस भी कर सकते हैं। मैं इस कोर्स के दौरान Sublime का इस्तेमाल करूंगा, लेकिन आप चाहे तो अपना किसी भी कोड एडिटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको दिखाना चाहूंगा दो चार कोड एडिटर का एग्जाम्पल। देखिए, मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ notpad++। अगर आपको कोड लिखना है तो ये notpad++ बहुत ही अच्छा है। जो विंडोज के साथ नोटपैड आता है उससे बहुत ही अच्छा। इसमें सिंटैक्स हाईलाइटेड है, कोड हिंट है, ऐसा बहुत सारे फीचर्स है इसके अंदर में। इसका जो यूआरएल है दोस्तों, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रहा हूँ, notepad hyphen plus hyphen plus dot O R G. और दूसरा कोड एडिटर मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ जो है Sublime टेक्स्ट। इसका यूआरएल है दोस्तों sublimetext dot com. और इस कोर्स के दौरान मैं Sublime इस्तेमाल करूंगा, लेकिन आप चाहे तो किसी भी कोड एडिटर का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए हम ये जो ट्यूटोरियल से इसको आगे बढ़ाते हैं। आप चाहेंगे तो Sublime टेक्स्ट के वेबसाइट पे जाके यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। और चाहे तो अगर आप नोटपैड यूज करना चाहते हैं तो यहाँ डाउनलोड ऑप्शन पे जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे डाउनलोड बटन दिया गया है। मैंने पहले से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर रखा है। ये बहुत ही ईजी है, बस आपको डाउनलोड करना है या डबल क्लिक करके इंस्टॉल करना है दोस्तों। तो चलिए इस ट्यूटोरियल्स को आगे बढ़ाते हैं और आज जानते हैं HTML का कुछ टेक्स्ट के बारे में, उससे पहले एक स्ट्रक्चर के बारे में। तो दोस्तों, पिछले एपिसोड में मैंने आपको बताया था कि एक जो वेब पेज होता है उसे हम वेब डॉक्यूमेंट भी बोल सकते हैं दोस्तों।
और उस वेब डॉक्यूमेंट के अंदर में बहुत सारे टैग्स, बहुत सारे एलिमेंट्स और बहुत सारे कंटेंट होते हैं। इन्हीं सभी को मिला के एक HTML डॉक्यूमेंट बनता है। इसके बारे में आगे में चल के हम और भी डिटेल्स में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो ट्यूटोरियल से वो हम देखेंगे कि HTML का बेसिक टेक्स्ट क्या-क्या है और ग्लोबल स्ट्रक्चर एक्चुअली क्या है, कि एक HTML का स्ट्रक्चर होता कैसे है। सबसे पहले हम अपना जो प्रोजेक्ट है, अपना जो पढ़ाई है उसे ऑर्गेनाइज करेंगे दोस्तों। हम डेस्कटॉप पे यहाँ पे एक न्यू फोल्डर बनाएंगे, अपना प्रोजेक्ट फोल्डर। मैं यहाँ पे उसका नाम दे रहा हूँ hindidevtuts। आप अपने हिसाब से अपना प्रोजेक्ट का नाम दें। अब मैं जो भी पेज बनाऊंगा इसी के अंदर रहेगा, ताकि जब मैं आगे चल के कुछ भूल जाऊं और मुझे अगर रिकॉल करना हो तो मैं यहाँ पे आके देख सकता हूं कि मैंने क्या-क्या पढ़ाई किया था। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब हम काम करेंगे इसी फोल्डर के अंदर। इस फोल्डर को मैं अपने कोड एडिटर पे ओपन कर देता हूं दोस्तों। देखिए ये मेरा कोड एडिटर में ओपन हो चुका है और यहाँ पे राइट क्लिक करके मैं एक नया फाइल बनाता हूँ और मैं इसे सेव कर देता हूँ और मैं उसका नाम दूंगा index dot H T M L. H T M L बहुत जरूरी है दोस्तों। आप अगर अपने पेज को HTML बनाना चाहते हैं तो उसका एक्सटेंशन जो होता है वो डॉट एच टी एम एल ही होना चाहिए। और दोस्तों आप चाहें तो इसका नाम होम डॉट एच टी एम एल भी रख सकते हैं, जैसा आप चाहें वैसे नाम दे सकते हैं। आपका पेज है, आपका HTML पेज है, आप उसका नामकरण कर सकते हैं। बट इंडेक्स डॉट एच टी एम एल अगर नामकरण करते हैं तो उसका एक फायदा भी होता है आपको कि अगर आपके सर्वर में बाकी अगर कोई फाइल ना भी हो या होने से भी index dot H T M L by default पहले रन करेगा। इसलिए जहां पे जरूरत पड़ता है आप उसका नाम इंडेक्स डॉट एच टी एम एल जरूर दें। ये पहला पेज है इसलिए हम इसका नाम इंडेक्स डॉट एच टी एम एल देते हैं। मैं अब इसे सेव कर देता हूं। तो दोस्तों हमने HTML के बारे में काफी डिस्कशन किया। आज से हम चालू करेंगे HTML लिखेंगे दोस्तों। लेकिन लिखने से पहले हमें HTML का स्ट्रक्चर आना चाहिए, HTML का जो सिंटैक्स होता है, टैग क्या होते हैं, एलिमेंट्स क्या होते हैं, वो हमें आना चाहिए। और अभी तक हमने पढ़ा ही नहीं, इसलिए हम लिख नहीं सकते। मैं आपको एक छोटा सा स्ट्रक्चर दिखाता हूं जो कि सारे के सारे लोग जब HTML शुरू करते हैं लिखने के लिए तो एक स्ट्रक्चर बनाते हैं HTML का। तो दोस्तों हम अभी ये HTML पढ़ रहे हैं और अभी का लेटेस्ट वर्जन HTML आपको पता ही होगा जो कि है HTML5, और उसका जो ग्लोबल स्ट्रक्चर है मैं उसको, उसके बारे में मैं आपको कुछ दिखाना चाहूंगा। तो दोस्तों ये है ग्लोबल स्ट्रक्चर। एक HTML अगर आपको पेज स्टार्ट करना हो तो उसका आपको एक डॉक टाइप डिफाइन करना पड़ता है, जो कि हमने अभी तक पढ़ा नहीं कि डॉक टाइप होता क्या है। छोड़िए, इसको बाद में समझेंगे। उसके बाद आपको HTML का जो टैग है। यहाँ पे देखिए HTML और ये HTML start करना पड़ता है। उसके बाद यहाँ पे HTML के नीचे हेड सेक्शन है और उसके बाद यहाँ पे बॉडी सेक्शन है। तो एक HTML पेज का जो मिनिमम स्ट्रक्चर है वो इतना रहता ही है। ये HTML5 का स्ट्रक्चर है जो कि अभी चल रहा है और आपको भी यही स्ट्रक्चर यूज करना चाहिए। लेकिन दोस्तों अभी तक तो हमने कुछ डॉक टाइप के बारे में भी नहीं पढ़ा, टैग के बारे में भी नहीं पढ़ा, एलिमेंट के बारे में भी नहीं पढ़ा, तो हमें तो ये पता ही नहीं है। तो दोस्तों सबसे पहले आज हम कुछ जानेंगे कि एक HTML पेज, एक HTML का जो डॉक्यूमेंट होता है वो कुछ टेक्स्ट को लेके प्लस एलिमेंट को लेके प्लस कंटेंट को लेके बनता है। तो चलिए हम ये जो तीनों है इसका एक छोटा-छोटा एग्जाम्पल देखते हैं कि कौन सा टैग है, कौन सा एलिमेंट है, कौन सा कंटेंट है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे टैग के बारे में। अगर हम चाहे तो HTML पेज पे कुछ भी लिख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे ABCD ABCD कुछ भी टाइप कर सकता हूँ। अगर मैं इसे ब्राउजर में देखूँ तो भी मुझे दिखाई देगा। लेकिन बात यह रहा दोस्तों कि आपके जो ब्राउजर है उसे पता कैसे चलेगा कि आपने इसे क्या बनाया है, आपने हेडर लिखा है, पैराग्राफ लिखा है या क्या बनाया है आपके पेज में, ये उसे पता नहीं चलेगा। उसके लिए हमें बताना पड़ता है ब्राउजर को कि ये हेडर है, ये पैराग्राफ है या क्या चीज है। ये जो HTML पेज है इसके अंदर में इसका काम क्या है वो हमें खुद ही डिफाइन करना पड़ता है। और जिसे हम डिफाइन करते हैं टैग के जरिए, आप उसे टैग भी बोल सकते हैं। यहाँ पे एक टैग का एग्जाम्पल हम लोग लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने HTML टैग का इस्तेमाल किया है सबसे पहले डॉक टाइप के नीचे, जो कि एंड हुआ है। और एक जो टैग होता है वो स्टार्ट होता है और एंड होता है दोस्तों, वो स्टार्ट होता है और एंड होता है। और कुछ टैग है जो कि एंड नहीं होते हैं। तो चलिए मैं आगे में चल के उनके बारे में बताऊंगा। अब बारी है एलिमेंट की। तो दोस्तों हम एलिमेंट किसे बोलेंगे, तो हम पहले यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए इसे काट देते हैं और हम एक टैग बनाते हैं। तो दोस्तों मैं आपको पहला जो टैग बताना चाहूंगा वो है पैराग्राफ। अगर आपको पैराग्राफ बनाना हो, पिछले वीडियो में हमने आपको पैराग्राफ के बारे में बताया था, आगे में चल के आपको और भी डिटेल्स में बताएंगे। ये जो बॉडी सेक्शन है इसके अंदर में जो आप लिखेंगे वो आपको वेब पेज में दिखाई देगा और हर बार आप इस बॉडी सेक्शन के अंदर में ही लिखेंगे। तो चलिए हम टैग के जानकारी के लिए हमने अभी बोला था दिस इज माय पैराग्राफ. अगर मैं ऐसे भी लिखता हूं तो ये मुझे ब्राउजर पे दिखाई देंगे, लेकिन ये पैराग्राफ है बोल के ब्राउजर को मालूम नहीं चलेगा, ना ही सर्वर को। तो दोस्तों उसके लिए हम टैग का इस्तेमाल करते हैं। अभी अभी हमने कहा उसके लिए एक टैग आता है जिसके बारे में हम आगे में चल के और भी डिटेल्स में जानेंगे। फिलहाल आप देखिए अभी यहाँ पे मैं लिख दूंगा पी।
ये है पी टैग फॉर पैराग्राफ और इसे हम एंड कर देंगे दोस्तों। एंड करने के लिए ब्रैकेट के अंदर में हमने पी रखा है, एंगल ब्रैकेट के अंदर में। अब ब्रैकेट, उसके बाद में बैकस्लैश आपको लगाना पड़ेगा, फिर पी। ये हो गया एंड। अभी हम इसे पी टैग बोल सकते हैं या पैराग्राफ टैग बोल सकते हैं इस चीज को। ठीक है दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं एलिमेंट के बारे में। तो दोस्तों HTML एलिमेंट क्या होता है? HTML एलिमेंट का मतलब होता है कि टैग प्लस अगर कंटेंट को मिला दे तो उसे हम एलिमेंट बोल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे P, P एक टैग है, paragraph tag. This is my paragraph, ये एक कंटेंट है दोस्तों, content. This is my paragraph, ये HTML का एक कंटेंट है दोस्तों, छोटा सा कंटेंट। टोटल को भी हम कंटेंट बोल सकते हैं, इसको भी कंटेंट बोल सकते हैं। तो यहाँ पे टैग हमने देखा, यहाँ पे कंटेंट हमने देखा। अगर ये तीनों को मिला दिया जाए, मैं यहाँ से P से लेके यहाँ P तक, तो मैं इसे बोल सकता हूँ पैराग्राफ एलिमेंट। दोस्तों इसे मैं बोल सकता हूँ पैराग्राफ एलिमेंट। इसका मतलब स्टार्ट टैग और एंड टैग के अंदर में कंटेंट अगर हो तो टोटल को मिला दे तो उसे हम बोलेंगे HTML एलिमेंट। और अगर मैं यहां से स्टार्ट करूं और यहां पे एंड करूं तो मैं इसे बोलूंगा टोटल HTML एलिमेंट, क्योंकि इसके अंदर में हर एलिमेंट आता है। लेकिन अगर मैं यहां से स्टार्ट करके यहां पे एंड करूं तो मैं इसे बोलूंगा, सॉरी, अगर मैं पी टैग से स्टार्ट करके पी टैग एंड तक जाऊं तो मैं इसे बोलूंगा पैराग्राफ एलिमेंट। अगर मैं बॉडी टैग से स्टार्ट करूं और बॉडी तक जाऊं तो मैं इसे बोलूंगा बॉडी एलिमेंट। अगर हेड सेक्शन से लेके हेड तक मैं जाऊं तो इसे मैं हेड एलिमेंट बोल सकता हूं। तो दोस्तों मुझे लगता है कि एलिमेंट समझ में आ गया होगा। और कंटेंट, HTML कंटेंट, ये भी एक कंटेंट है, इसके अंदर में जो भी है ये सब भी कंटेंट है दोस्तों, HTML का कंटेंट है ये सब। तो मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत आइडिया आ गया होगा और थोड़ा बहुत आपको समझ में नहीं भी आया होगा। खैर छोड़िए इन बातों को, हम आगे में चल के आपको इस बारे में सब कुछ बताएंगे दोस्तों। आज का जो बस मैं आपको एक स्ट्रक्चर दिखाना चाहता था जो हमने दिखा दिया। तो चलिए आप देखते हैं कि हमें क्या-क्या अभी तक मालूम है। तो दोस्तों हमें जो नहीं मालूम है हम उसे डिलीट करते जाएंगे। ये HTML5 का ग्लोबल स्ट्रक्चर है। HTML डॉक्यूमेंट अगर हमको बनाना है तो ये हमें लिखना ही पड़ता है दोस्तों। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं यहाँ पे डॉक टाइप। डॉक टाइप तो हमने अभी तक सीखा नहीं, इसलिए ये हमारा काम का नहीं है, हम इसे उड़ा देंगे, ठीक है। उसके बाद है HTML। दोस्तों हमें इतना पता है कि अगर हम HTML लिख रहे हैं तो HTML स्टार्ट तो करना पड़ेगा, एंड करना पड़ेगा, इसलिए HTML रहेगा। हेड सेक्शन, हेड सेक्शन के अंदर में मेटा मेटा तो हमने अभी तक पढ़ा ही नहीं, इसे भी हम उड़ा देते हैं। ये दूसरा वाला मेटा, ये भी नहीं पढ़ा हमने, इसको भी उड़ा देते हैं। ये लिंक, दोस्तों अभी तक हमारा HTML स्टार्ट नहीं हुआ, हम स्टाइल शीट कहाँ से इंसर्ट करेंगे, इसको भी उड़ा देते हैं। ठीक है, अब बचा हेड सेक्शन के अंदर में एक टाइटल। तो दोस्तों HTML स्टार्ट हुआ, एंड हुआ, उसके बाद में आप देख रहे होंगे मैंने एक हेड सेक्शन स्टार्ट एंड किया है। हेड सेक्शन का मतलब होता है आपका जो पेज है उसका हेडर सेक्शन, जिसमें आप इंसर्ट कर सकते हैं आपका स्टाइल शीट, आपका जावास्क्रिप्ट और, और बहुत सारे लिंक, और साथ में टाइटल सेक्शन। टाइटल का मतलब होता है दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको एग्जांपल दिखाऊंगा माय वेबसाइट। अगर मैं इस पेज को सेव कर दूं, फाइल सेव, और इसे हम ब्राउजर पे चला के देखते हैं कि ये कैसे दिखाई दे रहा है। hindidevtuts हमारा प्रोजेक्ट फोल्डर, उसके अंदर में इंडेक्स, हम इसे ओपन करेंगे। तो देखिए दोस्तों, अंदर में जो पैराग्राफ हमने लिखा था, दिस इज माय पैराग्राफ, और यहाँ पे देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा माय वेबसाइट, ये है टाइटल। इसलिए टाइटल तो हमें पढ़ना ही पड़ेगा दोस्तों। आप जो भी टाइटल देंगे वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा ब्राउजर में, ब्राउजर का जो टाइटल बार है उसमें। तो ये जरूरी है दोस्तों। तो हम ओपन करते हैं, तो टाइटल हमें चाहिए। जब भी आप HTML लिखें तो उसे इंडेंट करें। यहाँ पे हमने HTML स्टार्ट किया है, उसके बाद में हेड सेक्शन है, हेड को हम थोड़ा सा इंडेंट कर देंगे दोस्तों, आगे ले जाएंगे। टाइटल है, थोड़ा सा इंडेंट कर देंगे। फिर हमारा बॉडी सेक्शन है, बॉडी सेक्शन HTML का अंदर में दूसरा सेक्शन है, इसलिए सेम में रहेगा। पैराग्राफ को थोड़ा आगे कर देते हैं, फिर बॉडी सेक्शन को आगे कर देते हैं और इसमें थोड़ा सा स्पेस कर देते हैं ताकि आपको समझ में आए। तो दोस्तों हमने पढ़ा HTML स्टार्ट एंड करना है, उसके बाद में हेड सेक्शन में टाइटल देना है और बॉडी सेक्शन में अंदर में जो भी हमें लिखना है वो हम लिखेंगे। तो चलिए पैराग्राफ भी हमने अभी तक ठीक से नहीं पढ़ा, इसे भी उठा देते हैं। और ये जो हेड सेक्शन है इसमें सिर्फ टाइटल दे सकते हैं। हेड सेक्शन के बारे में आगे में जाके और भी डिटेल्स में पढ़ेंगे दोस्तों। इसे भी उठा देते हैं। तो हमारे पास बचा दोस्तों HTML और बॉडी। तो हम जानेंगे आज जो HTML का मिनिमम बेसिक होता है वो है HTML start end, body start end. और इसके अंदर में आप जो कुछ भी लिखना चाहेंगे ऐसे लिख सकते हैं और आप उसे सेव कर सकते हैं। अगर आप ब्राउजर पे जाएं और मैं रिफ्रेश करूं तो आपको दिखाई देगा, लेकिन ब्राउजर को पता नहीं है कि ये HTML का कौन सा टैग है, कौन सा चीज है, कौन सा एलिमेंट है, कौन सा कंटेंट है, ब्राउजर को मालूम नहीं है। जो आपने लिखा वो उसने आपको दिखा दिया दोस्तों। हम यहाँ पे चाहेंगे तो इसे पैराग्राफ बना सकते हैं। अगर हम पी टैग लगा दें, ठीक है, तो ये पैराग्राफ बन जाएगा। अगर हेडर टैग लगा दें तो वो हेडर बन जाएगा। यहाँ पे पी टैग लगा देते हैं तो ये पैराग्राफ बन जाएगा। हम इसे सेव कर देते हैं।
ठीक है, और ब्राउजर पे चेक करते हैं। अब ये पैराग्राफ फॉर्म में हो गया। आपको कोई डिफरेंस दिखाई नहीं दिया होगा, तो चलिए एक डिफरेंट टैग लगाते हैं ताकि डिफरेंट दिखाई दे। यहाँ पे पी के जगह पे मैं हेडर टैग लगाता हूँ। हेडर टैग एच वन से लेके एच सिक्स तक है। आगे में जाके हम इसके बारे में डिटेल्स में पढ़ेंगे दोस्तों। यहाँ पे मैं इसे एंड कर देता हूँ एच वन, ठीक है। अब इसे सेव कर देते हैं और इसे ओपन करते हैं और रिफ्रेश करते हैं दोस्तों। अब डिफरेंट दिखाई दे रहा है। आप ब्राउजर को मालूम चला कि ये हेडर टैग है। तो दोस्तों आज का जो टॉपिक था, मैं आपको बस ग्लोबल स्ट्रक्चर के बारे में बताना चाहता था। आपको HTML के बारे में उतना नॉलेज नहीं होता है जब हम HTML शुरू में पढ़ते हैं, लेकिन हम अगर कोई पेज खोल के देखते हैं, कोई टेम्पलेट डाउनलोड करते हैं, तो उसके अंदर में बहुत सारे टैग रहते हैं जो हमें समझ में नहीं आता है। आज का जो टॉपिक था, मैं बस आपको ये समझाना चाहता था कि जो बेसिक टैग होते हैं, बस आप HTML पढ़ रहे हैं तो आपका HTML स्टार्ट होना चाहिए और HTML एंड होना चाहिए, फिर बॉडी स्टार्ट होना चाहिए, बॉडी एंड होना चाहिए। उसके अंदर में आप जो कुछ भी लिखना चाहते हैं आपका पेज वो होना चाहिए। और आगे में चल के दोस्तों हम इसका जो सीमेंटिक स्ट्रक्चर होता है, जो कि रियल स्ट्रक्चर होता है, कुछ देर पहले हमने HTML फाइव का ग्लोबल स्ट्रक्चर देखा था, हम वहां तक पहुंचेंगे। लेकिन दोस्तों अभी तक हमने कुछ भी नहीं पढ़ा था, इसलिए हम ग्लोबल स्ट्रक्चर का इस्तेमाल नहीं करेंगे। हमने, हम जो जो टैग पढ़ते जाएंगे उसके बारे में हम प्रैक्टिस भी करते जाएंगे और वही टैग इस्तेमाल करेंगे दोस्तों। तो आज का जो बेसिक टैग मैं आपको पढ़ाना चाहता था उनमें से आप दो चीज ध्यान रखिए, HTML स्टार्ट एंड करना है, स्टार्ट करना है एंड करना है, बॉडी स्टार्ट करना है एंड करना है। और अभी तक हमने कोई भी टैग के बारे में नहीं पढ़ा है। हमें थोड़ा सा मालूम चल गया कि आज टैग क्या होते हैं, लेकिन हमने अभी तक कोई भी टैग नहीं पढ़ा है दोस्तों। मुझे लगता है कि आज का एपिसोड आपको पसंद आएगा दोस्तों। मैं आज का जो ट्यूटोरियल से यहीं पर रखता हूं, और आपको अगर हमारा ट्यूटोरियल्स अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। और अगर आपको HTML के अलावा अलग वीडियो देखना हो तो आप हमारे पेज पे जा सकते हैं, और हमारे पेज पे जाने के लिए आप यूट्यूब में सर्च करें hindidevtuts और आपको हमारा पेज आ जाएगा। पहले पेज पे आप वहां पे क्लिक कर सकते हैं और ये हमारा पेज है दोस्तों। और इस पेज में आपको बहुत सारे ट्यूटोरियल्स मिलेंगे। आप हमारे पेज में अगर स्क्रॉल करेंगे तो पहले आपको advance bootstrap three, bootstrap three in Hindi, PHP tutorials in Hindi, hindidevtuts tech show और HTML tutorial series, और इसके साथ साथ जो हमारा प्लेलिस्ट है वो मिलेगा। इस प्लेलिस्ट में सारा का सारा वीडियो है। अगर आप अलग टॉपिक अलग सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं तो इस पेज को विजिट करिए दोस्तों। और अगर आपने हमारे पेज को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे पेज को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching our show. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। बाय बाय दोस्तों।